और अभी इस पूरे सभागार में गर्माहट बढ़ गई है, क्योंकि आज बहुत सारे ऐसे राजनीतिक सवालों के जवाब मिलेंगे और बहुत सारे आरोप भी जो विपक्ष या दूसरी पार्टियां लगाती हैं उसको लेकर भी जवाब तलब किया जाएगा। सर, स्वागत है आपका News State Bihar Jharkhand के इस कार्यक्रम में और आपने समय दिया इसके लिए भी शुक्रिया। लेकिन अब सवालों पर आते हैं। अभी भारतीय जनता पार्टी जिस मोड में जाती दिखाई दे रही है, आप अनुभवी हैं और प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं युवा, अनुभव और यूथ का ये कॉम्बिनेशन ये 24 में कितनी मजबूती दे सकता है बीजेपी को, भारतीय जनता पार्टी को?
आपको धन्यवाद। भारतीय जनता पार्टी सत्ता के लिए राजनीति नहीं करती है।
जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी राष्ट्र के अंदर एक बड़े बदलाव की राजनीति कर रही है और वह राष्ट्रवाद को मजबूती प्रदान करे।
जी। हम्म।
दो तिहाई युवाओं की आबादी है, उसके मन के अंदर अपने राष्ट्र के प्रति समर्पण का भाव, उत्थान का भाव और वह गौरवशाली सांस्कृतिक विरासत को फिर से पुनर्जागरण के लिए काम कर रही है हम लोग।
हम्म। हम्म। आप नेता प्रतिपक्ष के तौर पर काफी वाइब्रेंट लीडर हैं, आपके अंदाज को लोग पसंद करते हैं, लेकिन आरोप ये लगता है कि भारतीय जनता पार्टी बिहार में बिन दूल्हे के बाराती जैसी है, चेहरा तय नहीं कर पाते हैं, ऐसा क्यों?
जहां गिने चुने चेहरे हों वहां तय होता है।
हम्म।
यहाँ हर चेहरा भारतीय जनता पार्टी का जो क्षेत्रीय पार्टी है या दूसरे दल में परिवारवाद वंशवाद के जो युवराज हैं उससे बेहतर है।
जी। जी। हम्म।
इसलिए यहाँ चुनने की जरूरत नहीं पड़ती है, यहाँ चेहरा पहले से चयन करने की जरूरत नहीं है।
हाँ। हाँ, वो तो कहते हैं प्रयोगशाला बना दिया गया है। ये आरोप इस पर क्या कहेंगे रामनवमी के मामले पर कि किसी की रणनीति है, इसको प्रयोगशाला बिहार को बनाया जा रहा है?
नहीं, क्या चीज़ का प्रयोगशाला?
जो अभी दंगे हुए, आरोप तो सीधे नहीं नाम लिया गया, लेकिन जो दंगे हुए, जो आगजनी हुई, उसमें आरोप लगाए जाते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लिए एक प्रयोगशाला के तौर पर बिहार को चुना गया है।
देखिए, वैसे विकृत मानसिकता के लोग ये बयान देते हैं जिन, जिनके मन के अंदर झूठी धर्मनिरपेक्षता का भाव भरा है।
हाँ।
बिहार भारतीय जनता पार्टी का प्रयोगशाला नहीं है, बिहार भारतीय जनता पार्टी का सांस्कृतिक आदर्श का केंद्र बिंदु है और देश के दिल का धड़कन कंठहार हम इस बिहार को कहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस बिहार के अंदर आज जितने भी आप देखें कि कार्य करने वाली एक्टिविटी हो रहे हैं, उसके अंदर अपने गौरवशाली इतिहास और गाथा के प्रति मौन क्यों है, हमारी सांस्कृतिक विरासत क्यों ठहर गई, इसके प्रति लोगों के मन के अंदर जो चेतना जगाने की जरूरत है उससे मुंह मोड़ करके और जिस तरह से तुष्टिकरण की राजनीति करके अपने सांस्कृतिक विरासत को लज्जित करने में लगे हैं, जो वातावरण बना रहे हैं, वैसे लोग अपनी जिम्मेवारी से भाग रहे हैं।
जी। जी। हम्म। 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 हम्म।
आज बिहार के अंदर दंगा होता है,
हम्म।
पहली बार दंगा हो रहा है क्या? कांग्रेस के रीजन में लगातार ये संवेदनशील जगह चिन्हित है। आप शांति समिति की बैठक करते हैं हर थाने के अंदर, उस थाने के अंदर सारी बातें उभर करके आती है कि किस क्षेत्र में कहाँ पर संवेदनशील है या कहाँ उस तरह के उपद्रवी है जो इस तरह के वातावरण को नकारात्मक भाव में ला सकते हैं।
हम्म। हम्म।
फिर क्या किया प्रशासन? शासन प्रशासन में बैठे लोग अपनी जिम्मेवारी का निर्वहन नहीं कर पाते हैं और दूसरे के मत्थे मर कर अपने बचने का रास्ता ढूंढते हैं।
हम्म। हम्म।
यही दुर्भाग्य बिहार का रहा है।
हम्म।
और बिहार के अंदर जिस जातीय जहर के कहर के लहर से धार्मिक उन्माद पैदा करते हैं, ऐसे लोग सत्ता में आ सकते हैं लेकिन समाज के अंदर सुधार नहीं कर सकते हैं और सांस्कृतिक विरासत को गौरव प्रदान नहीं कर सकते।
हम्म। आपकी पार्टी अलायंस में लंबे समय तक नीतीश कुमार के साथ रही। जब ये सरकार नहीं बनी थी तब भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता भी कहते थे कि बिहार में सब कुछ बेहतर है, डबल इंजन की सरकार है। जाहिर सी बात है ये सवाल आपके सामने कई दफा आया होगा, लेकिन अब नीतीश कुमार पर आपकी पार्टी काफी हमलावर होती है। मेरा ये सवाल कि अगर नीति आयोग ये कहता है कि बिहार पॉवर्टी लेवल पर बहुत डाउन है, यहाँ पर विकास के उतने अभी रास्ते खुल नहीं पाए हैं और लोगों को पलायन करने के लिए मजबूर होना पड़ता है, नेता प्रतिपक्ष होने के नाते इसका जवाब किससे लिया जाए सर? कौन जिम्मेदार है? क्योंकि आप सत्ता में रहे, अभी नेता प्रतिपक्ष हैं, लेकिन पार्टी आपके अलायंस में लंबे समय तक रही है और जिम्मेदारियां रही हैं।
भारतीय जनता पार्टी 2005 से 2013 के बीच आप देखें बिहार के अंदर का क्या बदलाव है,
हम्म। हम्म।
किस तरह से बदलाव हुआ। माननीय न्यायालय के द्वारा जिसे जंगल राज कहा गया, कुशासन को सुशासन में बदलने का काम किया।
हम्म।
लेकिन जब मन के अंदर अहंकार और लोभ आ जाता है और 13 से 17 तक जिस तरह से उन्होंने सत्ता परिवर्तन करके जिसके विरुद्ध लड़ाई लड़के आए थे उसी से गलबैया किए, उस पीरियड में क्या हुआ, जो महामारी बीमारी में बदलकर समाप्ति की ओर बढ़ा था, फिर महामारी उभरने लगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और 17 में जब दोबारा भारतीय जनता पार्टी के साथ उन्होंने अपनी लाचारी व्यक्त करके कहा कि सो सुशासन हम स्थापित करेंगे, गलती हो गई और गलती की दुहाई दे करके फिर भारतीय जनता पार्टी चाणक्य बनकर चंद्रगुप्त बनाया। तो हमने समझौता नहीं किया है, हमने हमेशा विकास के प्रति सजग किया।
हम्म।
आज जितने टेक्निकल कॉलेज हो एजुकेशन के अंदर,
हम्म।
लॉ एंड ऑर्डर के अंदर जो खामी है उस पर भी हम लोगों ने प्रश्न उठाते रहा। आज वही मामला लेकर के तो विधानसभा के अंदर तमाशा बना। अगर जो हमारे सत्ता की मोह रहती तो लॉ एंड ऑर्डर पर विधानसभा के अध्यक्ष के नाते हमने ही तो पूछा था कि ऊंचे आसन पर बैठ करके एक न्याय नहीं दिलाया जा सकता है, आपका प्रशासनिक अराजकता जिस तरह से फैल रही है उस पर लगाम लगनी चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी बड़ाई कर रही थी, हमने ही तो आसन से तीन-तीन <clears throat> विशेष कमेटी गठित किया जिसमें भ्रष्टाचार का मामला आया था।
हम्म।
परेशानी तो वहां भरी थी, बैठे हैं सदन के अंदर सभी लोग थे, सबने उसका गवाह है कि तीन-तीन कमेटी स्पेशल गठित किए थे।
हम्म।
सुशासन स्थापित करने के लिए हमारा गठबंधन था, कुशासन और भ्रष्टाचार के लिए हमने किसी के साथ समझौता नहीं किया और न उसके समझौता को स्वीकार किया।
तो फिर ये क्यों होता है कि जब भी कोई ऐसे विकास के मामले होते हैं, सवाल रोजगार को लेकर होता है, तो बीजेपी की तरफ से कहा जाता है कि भाई सारे मंत्रालय उनके पास थे, सारे मंत्रालय उनके पास थे, सवाल सीधे उनसे पूछिए। अगर सुशासन को लेकर आप लोगों ने प्रेशराइज किया और लगता था कि नीतीश कुमार उस पैमाने पर खरे नहीं उतर रहे, तो क्विट तो बीजेपी को करना चाहिए था, नीतीश कुमार ने क्यों किया? अब यही आरोप पलट के आ जाता है कि सत्ता से बाहर हो गई, वो छटपटाहट है भारतीय जनता पार्टी को।
देखिए, सत्ता से बाहर हो या सत्ता के अंदर हो, मैंने पहले ही कहा कि भारतीय जनता पार्टी सत्ता के लिए नहीं राजनीति करती है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी इक्कीसवीं सदी के भारत के लिए राजनीति कर रही है।
हम्म।
और आज गठबंधन मजबूरी होता है।
हम्म।
आज उस गठबंधन का हाल यही है कि हम लोग के बाद जिसके साथ गए वो पंद्रह साल शासन कर चुके और उनके शासन में पहला बार जब वो शासन में आए थे उस समय भी भारतीय जनता पार्टी ने उनको समर्थन किया था कांग्रेस से बदलाव के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जिस पथ पर वो बढ़े थे वह पथ बिहार के सांस्कृतिक विरासत के विपरीत था, बिहार के जनता के नेचर के विपरीत था, बिहार के जो स्वभाव है, सद्भावना का, सामाजिक सौहार्द का, उसके विपरीत था।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जातीय नरसंहार का खेल शुरू हुआ था, अपहरण का उद्योग शुरू हुआ था, रंगदारी का उद्योग शुरू हुआ था, तो बदलाव करके इनको लाया गया।
हम्म। हम्म।
लेकिन बीच-बीच में ये जो अपना टेस्ट बदलते रहे, नेचर सिग्नेचर नहीं बदलता है स्वभाव के अनुकूल, ये अपना काम करते रहे, इसीलिए तो अब इनका दरवाजा सदा के लिए बंद कर दिया गया।
हाँ। वो कहते हैं दरवाजा आपका कौन सा है? राजनीति में कोई दरवाजा होता है क्या? बीजेपी कौन होती है सर्टिफिकेट देने के लिए हम आपके पास आएंगे?
आ, आज भी आज भी दरवाजा खोल देंगे, कल वो दौड़े दौड़े आएंगे।
हाँ।
किस मजबूरी में फंसे हैं ये राजनीति करने वाले लोग जान रहे हैं।
ये आमंत्रण तो नहीं है?
कदापि नहीं।
हाँ।
जिसका नेचर सिग्नेचर पलटू राम का बन चुका है, ऐसे लोग कब पलटी मारेंगे और कब किसके साथ मिलेंगे, इस स्वभाव के लोग। हमें तो बिहार को बचाना था, बिहार के उस दर्द को देखा है, आज नए जनरेशन नहीं देखा।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो पुराने लोग हैं कि सौ सौ विधवाएं छाती पीटती थी, एक एक साथ कितने लोगों का नरसंहार होता था, अपहरण होता था।
हम्म। हम्म।
आज भी सदन के अंदर हमने कहा कि क्यों वह बीमारी महामारी में बदल रहा है।
हम्म।
डॉक्टर संजय का अपहरण हुआ, सत्ता में बैठे लोग कहाँ सोए हैं?
हम्म।
आज जेटली के अंदर नरसंहार हुआ, क्यों जवाब नहीं दिया? आज मुजफ्फरपुर के अंदर कैबिनेट में बैठा मंत्री इजराइल मंसूरी के ऊपर डायरेक्ट आरोप लगा रहा है कि हत्या करवाया है, और जिसका दोबारा रिपोर्ट आया कि बेटा के हत्या के बाद अब दामाद का हत्या करेंगे नहीं तो केस वापस लो।
हम्म।
मुख्यमंत्री ने कागजात मंगाए, क्यों जवाब नहीं दिए?
हम्म।
भ्रष्टाचार के मामले में भी कई कहानी इनके सदन के अंदर सदन के बाहर चर्चा में है। बालू दारू का जिस तरह से माफियागिरी चल रही है और सत्ता में बैठे लोग उसके संरक्षक बन के उभर रहे हैं, अब नाम लेने की जरूरत नहीं है।
हम्म।
हमारे सदन के कुछ मित्र भी बैठे हैं, किस किस का नाम आ रहा है, शिखर पर बैठे लोग इस धंधे में संलिप्त हैं। जब नीयत साफ नहीं हो तो नीति सफल नहीं होता है। जिस समय ये शराब की नीति आई थी, मैं विपक्ष में था और मैं ही पहले उठ कर करके कहा था कि आपका नीयत साफ नहीं है, नीति सफल नहीं होगा। नीति सफल करना है तो अपने साथ इर्द गिर्द बैठे लोगों को वैसे लोगों से मुक्ति पाइए।
हम्म।
लेकिन सत्ता के लोभ में जब इस तरह की जमात रखेंगे तो ऐसे लोग कभी सफल नहीं होंगे। और बिहार दूसरे स्टेट के मुकाबले जो आगे बढ़ना चाहिए वो गति ठहर गई है।
वो कहते हैं, यानी नीतीश कुमार जी कहते हैं, तेजस्वी यादव कहते हैं कि बिहार के हिस्से का पैसा बिहार को केंद्र नहीं देता है। दूसरा एक और सवाल, आपने कहा कि रेवेन्यू वाला मसला, आपने खुद पहल की कि शराबबंदी होनी चाहिए, ये अच्छी बात है। इससे छः से सात हजार करोड़ का नुकसान हर साल बिहार झेलता है। क्या भारतीय जनता पार्टी आने वाले वक्त में अगर पावर में आती है तो इसको लेकर सोचेगी या इसको कंटिन्यू करेगी? बीजेपी का रोड मैप बिहार को लेकर क्या है? अगर हम बिहार राजनीतिक बातों को छोड़ दें तो आप लोग तैयारी में सत्ता में आने कर रहे हैं उस हिसाब से कि भाई बिहार की सेवा करनी है, लेकिन अगर बिहार की जनता ने आशीर्वाद फुल फ्लैश में दिया तो बिहार में क्या परिवर्तन हो सकता है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी शराबबंदी के सिर्फ पक्ष में नहीं है, हम तो पूर्ण नशाबंदी के पक्ष में हैं।
हम्म।
एक माहौल हो, ये नशाबंदी कानून से ज्यादा सामाजिक जागरूकता से होगा।
हम्म।
हमने तो विधानसभा अध्यक्ष के नाते महामहिम राष्ट्रपति महोदय के द्वारा जो सामाजिक नैतिक संकल्प अभियान चलाया था और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी समापन में आए थे, हमने कहा था कि बिहार हमारे महात्मा बुद्ध, महावीर और माँ जानकी की धरती रही है, गुरु गोविंद सिंह की धरती रही, एक से एक महापुरुष हमारे धरती पर चाणक्य चंद्रगुप्त जैसे लोग रहे हैं और इन्होंने हमेशा यहाँ से जो जो संदेश देते थे वो देश ही नहीं दुनिया उस पर गौर फरमाता था, उसको स्वीकार करता था।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आज हम जिस कानून को करनी कथनी में नहीं
हम्म।
एक समानता लाते हैं, उसी का परिणाम है हम एक तरफ नशाबंदी की, शराबबंदी की बात करते हैं तो दूसरे तरफ हम शराब बनाने वाले उम्मीदवार खड़ा कर देते हैं।
हम्म। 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 जी।
पब्लिक देखती है कि करनी कथनी में कहीं समरूपता नहीं है।
हम्म।
हम कह रहे हैं भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस और सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी बिहार के उसके साथ गलबहियां कर रहे हैं।
हम्म।
हम कह रहे हैं कि कानून का राज स्थापित करेंगे और जो अपराधियों को संरक्षित करने वाला, अपराध को तोड़ने वाला है, उसके साथ बैठकर
हम्म। हम्म। जी।
हम सरकार चला रहे हैं।
हम्म।
तो ये करनी कथनी को जब हटाएंगे और ईमानदारी से अपनी नीति को नीयत के साथ जोड़कर जनता के व्यवहारिक व्यवस्था में लेके चलेंगे तो सफल होगा हमारा एग्रीकल्चर आधारित जो बिहार का और लेबर रिसोर्स जो है उसके डेवलपमेंट पर हमारा बिहार फिर से गौरवशाली बिहार के स्थान प्राप्त कर सकता।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। जी। हम्म। अच्छा, एक छोटा सवाल सर, आखिरी सवाल। बिहार की कार्रवाई को कौन बाधित करता है? बिहार विधानसभा चल नहीं पाती है, कभी लड्डू फेंके जाते हैं, कभी कुर्ता फाड़े जाते हैं, कभी हंगामा होता है। ये परिस्थितियां जनता पूछती है कि बताइए इस हंगामे से हमारा क्या भला होगा, कौन जिम्मेदार है? वो आप पे, आप उन पे टॉस करते हैं।
देखिए, सदन किसी पार्टी या व्यक्ति का नहीं होता है।
जी।
सदन में, लोकतंत्र में पक्ष और विपक्ष दो आंखें के रूप में हमारी लोकतंत्र मजबूत हो, जनता के विश्वास को जीतकर हम आते हैं और उस विश्वास पर खरा उतरे, उसकी समस्या का समाधान करें।
जी। हम्म। जी। जी।
इसके लिए विपक्ष की जो जिम्मेवारी है कि जनता की आवाज, उसकी समस्याओं को सरकार के सामने रखना, सरकार उसका समाधान करे, उसका सही रूप से निराकरण करे।
जी। जी।
लेकिन सरकार जब उससे बचने लगे और विपक्ष को बरगलाने लगे और सत्ता पक्ष के लोग ही बेल में कूद करके आने लगे, तो फिर लोकतंत्र कमजोर होती है।
जी। हम्म।
आसन से विपक्ष को संरक्षण की बजाय हतोत्साहित, डिमोरलाइज करने का प्रयास शुरू हो। मैं भी उस आसन पर रहा हूं और हमने भी बिहार की जनता ही नहीं देश की जनता देखी है कि आसन विपक्ष को संरक्षित करता है, सरकार को संरक्षित करने के लिए सरकार के पक्ष का माननीय मुख्यमंत्री है।
हम्म। जी। हाँ।
फिर भी हमने सदन चलाने का प्रयास किया। अंतिम दिन इस बार का गैर सरकारी संकल्प में हम लोग शांति से बैठे थे कि गैर सरकारी संकल्प में सरकार को जवाब देना पड़ता हमारे माननीय विधायक, लेकिन सत्ता पक्ष के लोग ही ने उसको स्थगित करवा दिया, प्रस्ताव दिए।
हाँ। हाँ।
ये हद हो गई। हमने कहा ये लोकतंत्र की खुलकर हत्या है, आप सदन चलाना क्यों नहीं चाहते?
हम्म।
विपक्ष सदन चलाना चाहती है, गैर सरकारी संकल्प में आपने स्थगित क्यों किया? जवाब तो दें।
हम्म।
लेकिन जवाब आप किस तरह से देखिए कि हड़बड़ी में जल्दी जल्दी सदन को समाप्त कर दिया। कौन ऐसा कारण था? सरकार नहीं चाहती है कि सदन चले, सदन चलता है सरकार घेराती है। दुर्भाग्य है कि प्रश्नों का सही जवाब नहीं देना, जो ज्वलंत मुद्दे उठते हैं उस पर विमर्श नहीं करना, और जितनी भी विषय हमने पहले बताया एक पर सरकार का जवाब नहीं आना, फिर ये सदन का क्या औचित्य रहा।
हम्म। ठीक है सर, उम्मीद करते हैं लेकिन अगला सत्र ऐसा नहीं होगा। धन्यवाद सर, आपने मंच साझा किया और समय दिया News State Bihar Jharkhand को। शुक्रिया। एक बार फिर से जोरदार तालियां नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा जी के लिए।